ये आज जानते हैं कि किसान भाई कैसे लौंग की खेती करके काफ़ी मुनाफा कमा सकते हैं। भारत में पिछले कुछ सालों में किसानों के बीच जागरूकता बढ़ने की वजह से नए नए फसलों की खेती kisani होने लगी है। सरकार भी अपने स्तर पर किसानों को मुनाफेदार फसलों की खेती करने के लिए प्रोत्साहित करती है। इसी कड़ी में किसानों के बीच लौंग की खेती करने का चलन बढ़ा है। लौंग में बहुत सारे पौष्टिक तत्व पाए जाते हैं। सेहत के लिए ये बेहद फ़ायदेमंद है। यही वजह है कि बाज़ार में इसकी मांग हमेशा बनी रहती है। ऐसे में किसान भाई लौंग की खेती कर अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। इस खेती की सबसे बड़ी खासियत यह है कि एक बार लगाने के बाद कई वर्षों तक पैदावार प्राप्त हम कर सकते हैं, यानी कि बार बार फसल लगाने का झंझट खत्म। बाज़ार मिलना बेहद आसान हो गया है। कई रोगों के खिलाफ इसका उपयोग बेहद उपयुक्त माना जाता है। इसके अलावा भोजन वगैरह में भी इसका उपयोग उचित मात्रा में किया जाता है। ऐसे में बाज़ार में यह आसानी से बिक सकता है। यही वजह है कि किसान भाई लौंग की खेती से लाखों का मुनाफा कमा सकते हैं। अब जान लेते हैं कि क्या कुछ मौसम और वातावरण और मिट्टी अच्छी रहती है लौंग के लिए। तो लौंग की अच्छी उपज के लिए काली दोमट मिट्टी जिसमें ह्यूमस की पर्याप्त मात्रा हो श्रेष्ठ होती है। इसके अलावा इसे रेतीली मिट्टी में भी उगाया जा सकता है। साथ भूमि से उचित जल निकास की व्यवस्था होनी चाहिए। खेत में पानी भरे रहने के कारण पौधे कमज़ोर हो जाते हैं और ख़त्म भी हो सकते हैं। लौंग की खेती के लिए उष्ण कटिबंधीय उष्ण व नम जलवायु की आवश्यकता होती है। इसके पौधे समुचित विकास के लिए 24 से 23 डिग्री सेल्सियस तापमान पर तथा 1500 से 3000 मिलीमीटर वार्षिक वर्षा में उपयुक्त रहते हैं। लौंग की फलियों को सूखने के लिए शुष्क मौसम की आवश्यकता होती है। आइए अब बात कर लेते हैं लौंग की पैदावार कितनी होती है, यानी कि हम कमाई कितनी कर सकते हैं। लौंग की शुरुआती पैदावार काफ़ी कम होती है, किंतु एक बार जब पौधा पूर्ण रूप विकसित हो जाता है तो इसके एक पौधे में तकरीबन दो से तीन किलोग्राम लौंग प्राप्त हो जाती है। लौंग का बाजारी भाव 800 से हज़ार रुपये के मध्य रहता है तथा एक एकड़ के खेत में सौ से अधिक पौधे तैयार हो जाते हैं। इस हिसाब से किसान भाई लौंग की खेती कर ढाई से तीन लाख रुपये तक की कमाई आसानी से कर सकते हैं।